हाँ जी, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब और मेरे प्यारे महापुरुष को प्यार भरी धन निरंकार। और सुनाइए आप लोग कैसे हो? I hope आप बढ़िया होंगे। और यहाँ मैं लगा रही हूँ झाड़ू पोछा। झाड़ू बस मेरी लग ही गई है, आ, थोड़ी सी रह रही है इस साइड वाले कमरे में, और साथ ही लगाऊंगी पोछा मैं। ये दोपहर हो चुकी है, साढ़े ग्यारह हो रहे हैं। रमन की दो क्लासेस लगा ली थी और तीसरी क्लासेस उसकी बारह बजे शुरू होगी। तो मैंने कहा चलो जब तक मैं झाड़ू पोछा लगा लेती हूँ, सफाई तो पहले ही कर ली थी, तो बस ये झाड़ू लगा रही हूँ और साथ में मैं पोछा। और यहाँ पर बस मेरा झाड़ू लग ही गया है। साइड वाले कमरे में आ गई जो फर्स्ट वाला हमारा रूम है, बस वहाँ पर मैं जल्दी से जल्दी जल्दी झाड़ू लगाकर फटाफट, क्योंकि रमन की क्लास होनी है, वो लगा शुरू हो गई है उसकी क्लास। वैसे आ, वो बैठा है, ड्राइंग की ही है और बस वो लगा रहा है, तो मैं यही बस जैसा अब झाड़ू लग जाएगा और फिर पोछा लगाने को टाइम नहीं लगेगा। सफाइयाँ पहले ही कर ली थी। मैं पोछा मैं दोपहर को ही लगाती हूँ जब रमन की क्लासेस ख़त्म हो जाती है या ड्राइंग की क्लास रह जाती है, बस तभी लगाती हूँ। तो बस यहाँ झाड़ू लग चुकी है, कूड़ा मैंने डस्टबिन में डाल दिया है और बस अब मैं करती हूँ पोछे की तैयारी और पोछा लगाना शुरू करती हूँ मैं। ठंड में पोछा लगाने को टाइम लग ही जाता है, मॉर्निंग में लगाने का दिल नहीं करता है और वैसे भी सभी जब काम पर चले जाएं तभी पोछा लगाने का मज़ा आता है, नहीं तो फिर बस पैड़े ही लगती रहती हैं अंदर। इसलिए बस अब कोई नहीं है तो मैं पोछा लगा रही हूँ। और मम्मी टीवी देख रही हैं और रमन की पीछे क्लास लग रही है। बस मैं जल्दी से लगा लूँगी, नहीं तो रमन आ जाता है कई बार वो पेड़े लगा देता है। यहाँ पोछा लगाने के बाद फिर मैं आ गई थी धूप में। रमन की क्लास हो चुकी थी, वो बाहर आकर खेलने लग गया था। रमन को मैंने नहलाना है, धूप देख रही थी, धूप अभी निकली है, पहले धूप नहीं थी, फिर भी बादल आ रहे हैं, छाया हो रही है, कभी धूप हो रही है, ऐसा ही मौसम हो रहा है। कल तो मौसम बहुत ख़राब था, मैंने आपको बताया ही था। तो मैंने कहा चलो देखती हूँ और फिर रमन को मैं नहलाती हूँ, थोड़ी धूप तेज़ हो जाए, पर नहीं, देखिए अब धूप छाया हो जा रही है। देखिए वीडियो में भी दिख रहा है छाया हो रही है, धूप हो रही है। और यहाँ ये हमारे साथ वाले आंटी बैठे हैं अपने बेड़े में। बाकी आज लोग बाहर बैठे हैं क्योंकि धूप है, अच्छी आ रही है, जा रही है, पर अच्छी लग रही है फिर भी धूप। और ये रमन बाहर देख रहा है कोई बच्चा खेलने को और है कि नहीं है। आ, इसके फ्रेंड थे, मैंने उनको कहा जाओ ये नहाएगा, और ये कह रहा था अभी नहीं नहाऊंगा, अभी मुझे खेलने दो थोड़ी देर, अभी तो आया हूँ क्लास लगाकर। तो मैंने कहा कोई नहीं, थोड़ी देर खेल ले फिर नहा नहा लेना। और ये आंटी मुझसे बात कर रही हैं कि आप क्या करते हो, मेरे मैंने भी आपकी वीडियो देखी है। बस वैसे ही बातें कर रहे थे थोड़ी सी वीडियो के बारे में ही। और फिर मैं इनके पास चली गई थी इनके बेड़े में, और इन्होंने लगा रखा है ये पालक धनिया वगैरह, और ये इनका पोता है, ये देख रहा है। इसको <laughs> बोला आंटी ने कि हाय बोल तू भी आ, आ, आंटी को, तो ये नहीं बोल रहा है, ये कह रहा है नहीं बोलूँगा मैं, ये कह रहा है मैं नहीं बोलूँगा, मेरे को हंसी आ गई।
फिर मैंने इसको कहा, बोल। कहता, नहीं बोलूँगा। मैं कहा, क्यों? कहता, नहीं, मैं है, मैं नहीं हेलो बोलूँगा। तो मैंने कहा, चलो ठीक है, कोई बात नहीं। बस फिर मैं थोड़ी देर यहीं बैठी रही, आंटी के साथ बातें करती रही। और उसके बाद फिर मैं आ गई थी अंदर। अंदर आकर मैंने रमन को नहलाया, खाना वगैरह दिया और फिर ये शाम का टाइम मैं बनाने लगी थी साग। साग तो बना था, चूल्हे पर बनाया था। मम्मी ने ही चूल्हे पर कर दिया था, चूल्हे का काम वही करते हैं, मेरे को चूल्हे का काम नहीं आता है प्रॉपर। वैसे तो हम नहीं करते हैं, साग को बना लेते हैं चूल्हे पर, बाकी और कोई काम नहीं करते हैं। तो ये बस मम्मी ने साग चूल्हे पर कर दिया था और फिर मैं तड़का लगा रही थी। थोड़ा सा ही तड़कूँगी, ज़्यादा नहीं तड़कूँगी क्योंकि और सब्ज़ी भी पड़ी है। तो बस ये मैंने लहसुन डाला और इसमें थोड़ी सी हींग डाली है, वो वीडियो में मैं नहीं दिखा पाई। वो हींग और लहसुन डाला है मैंने इसमें, बाकी साग में ही डाला हुआ है सब कुछ। और बस ये लहसुन थोड़ी ब्राउन हो चुकी है, इसमें मैं डाल दूँगी प्याज, अदरक वगैरह साग में ही डाला हुआ था, हरी मिर्च भी बनाने के वक्त फिर भी मैंने इसमें एक हरी मिर्च डाल ली है और ये प्याज डाली है। वैसे मुझे ज़्यादा लंबी लंबी प्याज पसंद है और ज़्यादा प्याज वाला साग ही मुझे पसंद है, तो मैंने ये एक बड़ी प्याज ही डाली है इसमें, क्योंकि साग ज़्यादा नहीं तुड़कना है, थोड़ा ही तुड़कना है। बस ये करूँगी मैं। और बाकी कुछ लोग हींग हींग तो चलो डालते ही हैं, वो लाल मिर्च भी डालते हैं साबुत, वो भी अच्छी लगती है। बट हमने पहले ही हरी मिर्च साग को बनाने के वक्त डाल दी थी उसमें, जब साग को काट कर रख देते हैं रिजने के लिए, सीटी बजाने के लिए। ये देखिए साग बना हुआ है कढ़ाई में। ये एक्चुअली हमने परसों बनाया था तो थोड़ा कल तड़क लिया था, थोड़ा परसों तुड़का था और थोड़ा आज तुड़क रही हूँ। रोज़ नहीं खाता है साग, ऐसी चीज़ें जैसे थोड़ा ज़्यादा बन जाए तो उसको हम दो दो तीन बारी खा लेते हैं तुड़क कर। और बासी साग तो वैसे भी स्वाद लगता है, आपको पता ही है। तो बस ये साग पड़ा था, मैंने फ्रिज में से निकाल कर बाहर रख दिया था कि ताकि नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए और जल्दी वो हो जाए। और यहाँ पर प्याज हो रही है, ये देखिए बस प्याज होने वाली है। लहसुन थोड़ी ज़्यादा ब्राउन हो गई है, मुझे अच्छी लगती है ऐसी ब्राउन लहसुन, बाकी सबका अपना टेस्ट होता है। मुझे थोड़ी ब्राउन लहसुन ज़्यादा टेस्ट, एक डिफरेंट सा टेस्ट आ जाता है, स्वाद लगती है। अदरक वगैरह मैंने नहीं डाला इसमें क्योंकि मैंने आपको बताया वो साग में ही डाल दिया था, रिजते रिजते साग में ही डालकर उसको रख दिया था। और बस ये प्याज भून चुकी है, लगभग इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आप देख सकते हो। बस अब मैं इसमें साग डाल दूँगी, ये हो चुकी है। ये देखिए मैंने साग डाल दिया। मैंने आपको बताया थोड़ा ही साग डालूँगी, नमक वगैरह कुछ नहीं डालूँगी। वो साग को आप सभी वैसे ही बनाते होंगे, आपको पता है साग बनते हुए उसमें नमक, हरी मिर्च, अदरक और कुछ लोग लहसुन भी जब भी डाल देते हैं। और हम जब भी डाल देते हैं और ऐसे तड़के में भी डाल देते हैं, कभी वैसे डाल देते हैं और कभी ऐसे भी डाल लेते हैं।
और यहाँ साग हो चुका है मेरा, आप देख सकते हैं बन गया है, अच्छे से गर्म हो गया है। अब बस अब मैं इसको उतार दूँगी और आज मैं बनाऊँगी makki ki roti। आप भी देखिए, ये मक्की का आटा है और एक मूठ इसमें कनक का आटा है। कनक का आटा डालने से वैसे जुड़ जाता है मक्की का आटा अच्छे से, और कई बार अगर अच्छा आटा हो तो कनक के डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है इसे। इसमें आप गर्म पानी लीजिए मक्की का आटा मिलाने के लिए, जिससे कि आटा आपका अच्छे से जुड़ेगा। और मैंने यहाँ पे गर्म पानी ही लिया, मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी मसल मसल कर, ताकि रोटी अच्छे से बने, टूटे नहीं। और मैं आज आपको दो तरह रोटी बनानी सिखाऊँगी, एक तो हाथ से बनाते हैं और जिनको हाथ से नहीं आती है वो चकले पर भी बना सकते हैं आसानी से। कोई makki ki roti मुश्किल नहीं है। लोग कहते हैं कि makki ki roti नहीं बनती है, बट मैं आपको बताती हूँ चकले पर भी बनानी एक अच्छे आसान आसानी वाले ढंग से, जिससे कि आप अच्छे से बना सकते हो। और हाथ से भी बनानी बताऊंगी। हमारे पंजाब में तो makki ki roti सर्दियों में चलती है तकरीबन रात में भी, पर अब हम यहाँ पर चंडीगढ़ में नहीं खाते हैं ज़्यादा, क्योंकि घर में कोई नहीं इतनी पसंद करता है। तो गांव की साइड तो तकरीबन रोज़ ही makki ki roti खाते हैं। और मेरे मायके में भी रोज़ रात को makki ki roti ही खाना पसंद करते हैं। तरी वाली सब्जी हो, कढ़ी हो, चने हो, दाल हो, उसमें चूर कर खाना पसंद करते हैं। और सुबह भी मॉर्निंग में makki ki roti में मेथी डालकर, मूली डालकर, बटर के साथ लहसुन अदरक कूट कर, हरी मिर्च कूट कर, मक्खन के साथ हमारे पसंद करते हैं बहुत ज़्यादा। पर ससुराल में नहीं खाते इतने makki ki roti, सारे मम्मी और मैं ही खाती हूँ। हस्बैंड बहुत कम पसंद करते हैं और अमन भी नहीं खाता है, इसलिए इसलिए हम कम ही बनाते हैं। और यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ, अब आप एक हाथ में थोड़ा सा आटा ले लीजिए, जितनी आपको रोटी मोटी बनानी है इतना आटा आप अपने हाथ में ले लीजिए और उसे ऐसे गोल गोल बेलिए अच्छे से। ये देखिए, पानी लगा लीजिए हाथ में अच्छे से और इसको गोल गोल बेलिए आप, सॉरी गोल गोल पेड़ा कीजिए मैंने बोला है। और फिर उसे ऐसे ऐसे कर कर आप अच्छे से कंघी कीजिए इसकी। और ऐसे रोटी बिल्कुल भी टूटे नहीं, आपको पता लग जाएगा। अगर आपकी रोटी टूट रही तो it means आपका आटा अच्छे से मला नहीं है आपने। और ये देखिए बिल्कुल भी नहीं टूटा है कहीं से भी रोटी, त्रेड़ नहीं है। और अब इसको एक हाथ गीला करके अपना ये देखिए एक हाथ में पानी लगा लीजिए और इसे ऐसे करके आप इसे धीरे धीरे ऐसे सॉफ्ट हैंड से करिए, आपकी रोटी अच्छे से बनती जाएगी गोल गोल। ये देखिए इसको कोई मुश्किल नहीं है, हमें वैसे ही लगता है ये बहुत ही आसान है, कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। एक दो बार आपको लगेगा, अदरवाइज़ ये इतना मुश्किल काम नहीं है। ये देखिए रोटी बिल्कुल भी टूटी नहीं है और एकदम कितनी अच्छी रोटी बनी है, परफेक्ट। नहीं तो कई बार टूट जाती है, इसका मतलब ये है कि हमारा आटा अच्छे से नहीं मल, मला है हमने, तो इस करके वो जुड़ नहीं रहा है। इसलिए आप उसमें थोड़ा कणक का आटा डाल लें, क्योंकि कनक का आटा डालने से रोटी अच्छे से जुड़ जाती है। और अब इसको चिमटे की सहायता से या चाकू की सहायता से साइड से देख लिया, घी डालने आपको जैसा लगता है उससे भी रोटी चिपकती नहीं है। वैसे तो नहीं चिपकती है क्योंकि अगर अच्छे से सिक गई है तो वो अपने आप आराम से उखड़ जाती है और उसको हम दूसरी साइड पलट देते हैं। कई बार जल्दी करते हैं तो चिपक जाती है। और अब मैं आपको ये चकले पे बनाना बता रही हूँ। वैसे ही मैंने पेड़ा किया जैसे पहले किया था, बट इसमें पानी नहीं लगाया और थोड़ा सा धूड़ा मैंने डाला और उसको देखिए आप आटा रखकर उसको गोल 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 घुमाते जाइए, ये ईज़िली आपकी रोटी बन जाएगी। ये देखिए, ये बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। जिन लोगों को हाथ से बनानी नहीं आती है वो ऐसे makki ki roti बना सकते हैं, जिस जो कि बहुत आसानी से बेली जाती है और बहुत ही पतली भी बनती है ये रोटी। उस ज़्यादा ज़ोर से ना मारें क्योंकि कई बार रोटी टूट जाती है। ये देखिए, ये रोटी के मुकाबले जो चकले की रोटी होती है वो ज़्यादा पतली बनती है। आप जितनी मर्ज़ी उसे बड़ा कर सकते हो, पतला कर सकते हो और ऐसे चाहो तो ऐसे बना सकते हो। मैं दोनों तरह से ही बना लेती हूँ। आप चाहे तो आप इस पर घी भी लगा सकते हो और अगर ऐसी खानी हो तो ऐसे भी खा सकते हो। घी लगाकर स्वाद लगती है तो मैं घी लगा रही हूँ। और कई बार हम ऐसे भी खा लेते हैं, ज़रूरी नहीं है कि घी लगाना है हर बार, तो दोनों तरीके से खा लेते हैं हम। ये देखिए, ये बिल्कुल ठीक रोटी बनी है, इसमें कोई भी घबराने की नहीं बात है। आप बस जैसे मैंने बताया वैसे स्टेप कीजिए। अगर आपका आटा नहीं जुड़ रहा है तो इसमें थोड़ा सा कनक का आटा मिला लीजिए, जिससे कि आपका आटा जुड़ जाएगा अच्छे से और रोटी अच्छे से आपकी बनेगी, वो टूटेगी नहीं। और गर्म पानी का यूज़ करिए makki ki roti बनाने में, तो आटा और भी अच्छा जुड़ता है और रोटी नहीं टूटती है। ये देखिए आप, बिल्कुल अच्छी रोटी बनी है। कनक का आटा डालने का ये फ़ायदा है कि रोटी जुड़ जाती है, वो जल्दी से रोटी को जोड़ देता है। और अगर आटा अच्छा हो तो फिर तो ना ही कनक का डालने की ज़रूरत है, आप सिर्फ गर्म पानी से आटे को मलिए और आपकी रोटी परफेक्ट बनेगी। ये रोटी आगे से नहीं उठानी है, जैसे हम कनक की उठाते हैं इसको चकला चक्कर ऐसे ही उठाना है, क्योंकि नहीं अगर आगे से उठाएँगे तो ये टूट जाएगी। देखिए ये रोटी बारीक बनी है, पतली बनी है उस रोटी के मुकाबले। वो रोटी थोड़ी मोटी थी और ये पतली बनी है। और वैसी रोटी थोड़ी मोटी ही अच्छी लगती है और ये जो चकले की है ये पतली अच्छी लगती है। बाकी अपना अपना टेस्ट है, आप जैसे चाहो वैसे बना सकते हो। आप ज़रूर ट्राई करना एक बार इसे इस ढंग से बनाने की भी और जो मैंने हाथ से बनाई है उस ढंग से भी बनाने की। और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कि क्या आपकी रोटी परफेक्ट बनी है कि नहीं बनी है। और बाकी makki ki roti और sarson ka saag तो है, जो कहते हैं पंजाब में कहावत है, मक्की दी रोटी सरों दा साग वाह की स्वाद। पंजाब की में की जो makki ki roti और sarson ka saag all over the world बहुत फेमस है। और ये देखिए, आपको मैं दूसरी रोटी भी एक बार फिर बेलना बता देती हूँ।
ऐसे हाथ से, जैसे मैंने पहले बताया है, ये बहुत इजी ढंग है, आप ज़रूर ट्राई करिए। और साग के साथ कुछ लोग बाजरे की, कुछ लोग चावल की रोटी भी खाते हैं, बट हमारे यहाँ मक्की की ही बनती है। चावल की रोटी मैंने खाई है, बट कभी बनाई नहीं है। वो भी कहते हैं थोड़ी डिफ़िकल्ट रोटी है, बट मैंने कभी ट्राई नहीं की है। हमारे यहाँ makki ki roti ही बनती है जब भी साग बनता है। और और साग में भी मक्की का आटा डालकर ही घोटते हैं। कुछ लोग कनक का डालते हैं, कुछ लोग बेसन डालते हैं। हम साग को भी मक्की का आटा डालकर ही घोटते हैं। और ये देखिए दूसरी रोटी भी कैसे बन गई है, फुली फुली सी। ये सच में बहुत ही इजी है बनाना, आप ज़रूर ट्राई करना, आपको बिल्कुल भी डिफ़िकल्टी नहीं होगी। एक दो बार तो होता ही है और कहते हैं हर आ, कोशिश करते रहो तो बन ही जाती है। एक बारी में अगर नहीं बनी दूसरी बारी बनाओ, तीसरी बारी आपकी अपने आप ईज़िली बन जाएगी। जो चकले पे बना रहे हैं वो तो जल्द से जल्दी ही बन जाएगी। अभी हाथ वाली तो चलो आपको थोड़ी डिफ़िकल्ट लगेगी, बट चकले वाली बहुत ईज़िली बन जाती है। और आप ज़रूर ट्राई करना, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ। और बस मेरी रोटियाँ बनकर तैयार हैं। मैंने ज़्यादा रोटी नहीं बनाई है क्योंकि बाकी कनक की रोटी खाएंगे हस्बैंड भी, और रमन भी कनक की ही खाएगा, वो भी नहीं खाएगा makki ki roti है। मैंने सिर्फ अपने और मम्मी के लिए बनाई है। और makki ki roti एक आधी फालतू भी होगी क्योंकि जो makki ki roti होती है ना, रात की बनी और उसे सुबह घी लगाकर खाओ तो वो भी बहुत स्वाद लगती है साग के साथ। तो मैं जब भी बनाती हूँ एक दो रोटी फालतू बना लेती हूँ क्योंकि सुबह मॉर्निंग में आ, खाने में भी उसे बहुत अलग ही टेस्ट आता है, बहुत स्वाद लगती है चाय के साथ। और बस मेरी रोटियां बनकर लगभग तैयार हो चुकी है। बस अब मैं लगाऊंगी प्लेट। आ, मक्खन डाल लो या मलाई डाल लो या देसी घी डाल लो, जैसा आपको अच्छा लगता है। साग में मुझे वाइट वाला मक्खन ज़्यादा पसंद है और मलाई भी डाल लेते हैं हम साग में, और देसी घी भी यूज़ कर लेते हैं। बट अब मुझे, मैं देसी घी मेरे को पसंद नहीं है, उसकी स्मेल बहुत चढ़ती है मुझे, और मम्मी भी देसी घी नहीं खाते हैं, तो वो मलाई डालकर हम साग में खा लेते हैं। हमें मलाई या वाइट वाला मक्खन वो टेस्टी लगता है। जो येलो मक्खन होता है वेरका का या अमूल का, अगर उसे डालते हैं तो सा वो नमक वाला होता है तो नमक ज़्यादा लगता है। इस करके अब जब भी साग में डालें तो वाइट मक्खन ही लें क्योंकि उससे नमक टेस्ट ज़्यादा नहीं होता और साग भी टेस्टी लगता है। और आप जब भी बनाओ तो मुझे ज़रूर बताना आपकी कैसी बनी है ये रोटी। और बस मेरी रोटी मैंने जैसे कि आपको बताया बनकर तैयार ही हो चुकी है।
और यहाँ मैंने लगा दी है प्लेट। आप भी आ जाइए, आकर खा लीजिए, बहुत टेस्टी साग बना था। और आप भी ज़रूर, अगर अब यहाँ पर नहीं है, नहीं तो मैं आपको भी टेस्ट करवाती, क्योंकि अब तो मैं आपको दिखा ही सकती हूँ। ये देखिए साग, मैंने इसमें मलाई डाली है, मक्खन नहीं डाला है। मलाई का साग भी स्वाद लगता है। अब मैं इस वीडियो का यहीं एंड करती हूँ। ओके जी, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब और मेरे प्यारे महापुरुषों को प्यार भरी धन निरंकार जी।